नमस्कार मित्रों 91.2 एफएम पर आप सुन रहे हैं उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय का कम्युनिटी रेडियो Hello Haldwani. आज हमारे स्टूडियो में एक बहुत ही अनुभवी, बहुत ही मकबूल शख्सियत मौजूद हैं। प्रोफेसर एच.सी. पोखरियाल हमारे साथ मौजूद हैं। आप ओपन और डिस्टेंस लर्निंग के साथ ही उच्च शिक्षा के बहुत ही महत्वपूर्ण ओहदों पर रहे हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण दायित्वों का निर्वाह आपने किया है और आज हम बात करेंगे कि ओपन और डिस्टेंस लर्निंग के जो लर्नर्स हैं, शिक्षार्थी हैं, वो कहाँ से अच्छा कंटेंट प्राप्त कर सकते हैं, कहाँ से पढ़ सकते हैं, किन किन सोर्सेज के जरिए। इस तरह की बहुत सारी बातें आज हम करेंगे और कैसे ओपन और डिस्टेंस लर्निंग हमारी पहाड़ की बेटियों के लिए भी कारगर साबित हो सकता है, इस पर बात होगी। तो बहुत विस्तार के साथ प्रोफेसर एच.सी. पोखरियाल जी का अगर परिचय देना चाहूँ, आप दिल्ली यूनिवर्सिटी के रिटायर्ड प्रोफेसर हैं और वहाँ पर ओपन और डिस्टेंस लर्निंग के डीन आप रहे हैं और काफ़ी अरसे तक आप ओपन डिस्टेंस लर्निंग में आपने काम किया है। मानव संसाधन मंत्रालय के द्वारा जो ईपीजी पाठशाला का जो कंटेंट है उसमें इकोनॉमिक्स में आप प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर रहे हैं। आईआईटी रुड़की के बोर्ड ऑफ गवर्नेंस में आप रहे हैं 2021 से 24 तक। लाल बहादुर शास्त्री आईएएस एकेडमी में आप रहे हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के तौर पर 2002 से 2003 तक और हिली एरिया के डेवलपमेंट प्रोग्राम्स को लेकर भी आप प्लानिंग कमीशन में रहे हैं 2002 से 2007 तक और यूजीसी की नैक टीम में भी आप रहे हैं 2018 से 2019 तक। तो प्रोफेसर एच.सी. पोखरियाल जी का इतना अनुभव है कि हम उसमें से कुछ एक छोटा हिस्सा भी अगर आज ले पाएँ तो काफ़ी होगा। प्रोफेसर एच.सी. पोखरियाल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार। मैं आभारी हूँ आपके माननीय कुलपति महोदय का कि उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं आप लोगों के बीच में आपके विश्वविद्यालय में आकर के आप लोगों के पठन पाठन संबंधी और जो लर्निंग प्रोसेस है उसमें कुछ मदद कर सकूँ। वर्तमान में जैसा आपने बताया कि हम कोशिश कर रहे हैं कि आईआईटी रुड़की के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के माध्यम से कि कुछ उत्तराखंड के शैक्षिक और स्थायी विकास में, सस्टेनेबल डेवलपमेंट में, महिला केंद्रित विकास में कुछ अच्छे कार्य हो सके। इसी सिलसिले में इस समय हम लोग उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय में आकर के बहुत सारी बात हम लोगों ने आपकी अकादमिक परिषद में की है और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आने वाले भविष्य में इसमें और अच्छा काम होगा।
जी। तो सर, ओपन और डिस्टेंस लर्निंग में आपने एक बहुत अरसा दिल्ली यूनिवर्सिटी में काम किया है। किस तरह से देखते हैं आप दूरस्थ और मुक्त शिक्षा को, जिस तरह से इसका एक बहुत ही ब्राइट फ्यूचर बताया जाता है कि आने वाली जो हमारी शिक्षा प्रणाली होगी वो कहीं ना कहीं ऑनलाइन की तरफ तो बढ़ ही रही है और ओपन और डिस्टेंस लर्निंग की तरफ भी बढ़ेगी। कितनी सच्चाई है इन सब में, क्या क्या एनहांसमेंट इस फील्ड में हुए हैं, बेहतरी क्या हुई है इस फील्ड में और नई शिक्षा नीति किस तरह से ओपन और दूरस्थ शिक्षा को देखती है, मैं चाहती हूँ इस पर अपनी आप बात रखें।
देखिए, खाली सूचना देना मात्र ही एक रेडियो का काम नहीं होता, बल्कि रेडियो का काम ये होता है कि जो हमारे दर्शक हों, वो जो सूचना दी जाए उसका अच्छी तरह विश्लेषण करें और अपने भविष्य के बारे में निर्णय लें। तो ये आपने बहुत अच्छा कहा कि जो दूरस्थ और खुली शिक्षा है, इसके बिना हमारी शिक्षा व्यवस्था का आगे बढ़ने का कोई रास्ता, कोई तरीका नहीं है। सबसे बड़ी बात यह है कि हमारी जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 है, वो ये कहती है कि हमको 2035 तक अपना जिसको आप सकल enrolment ratio, gross enrolment ratio जिसको कहते हैं आप, वो आ, हमको लगभग 50 से भी ज़्यादा प्रतिशत उठाना है। और ये एक बहुत बड़ा काम है। इनरोलमेंट उठाना ही नहीं बहुत बड़ा काम है, बल्कि उसके साथ गुणवत्ता, शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ाना बहुत बड़ा काम है। और इसीलिए उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय और अन्य विश्वविद्यालय भी इसी दशा में काम कर रहे हैं। अच्छा, बीच में क्या होता है कि इसी बीच में पिछले दस साल में आप देखेंगे कि हमारे समाज में बहुत तेज़ी से बदलाव आए हैं, जिसको हम कहते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने पूरी व्यवस्था को डिसरप्ट कर दिया है, जिसको हम कहते हैं डिसरप्टिव टेक्नोलॉजी। तो उस डिसरप्टिव टेक्नोलॉजी को हम किस तरह से लर्निंग प्रोसेस में जोड़ें, ये हमारे लिए बहुत बड़ी चुनौती है। और इस चुनौती को पूरा करने के लिए जो उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय है, वो एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हम लोग पिछले करीब 10-15 दिन से कुछ दूर सुदूर गाँव में, जो अल्मोड़ा का स्याल्दे ब्लॉक है, पौड़ी गढ़वाल का थैलीसैंण ब्लॉक है और इधर चमोली का जो गैरीसैंण एरिया है, उन इलाकों में काम कर रहे थे। तो हमने देखा कि यदि शिक्षा की गुणवत्ता अच्छी है और यदि शिक्षा उस सामयिक पृष्ठभूमि में उसकी जरूरतों को पूरा करती है, जिसको आप वैल्यू एडेड एजुकेशन कहते हैं, जिसको आप स्किल इनहेंसमेंट एजुकेशन कहते हैं, जिसको आप होलिस्टिक एजुकेशन कहते हैं, जिसको आप मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन कहते हैं, जिसको आप कहते हैं प्रॉब्लम फोकस्ड एजुकेशन कहते हैं, जिसको आप एक्सपीरियंशियल लर्निंग कहते हैं, ये सारे के सारे जो बिंदु हैं, ये बिंदु जो ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग है इसके साथ जुड़े हुए हैं। देखिए, मैं अपने श्रोताओं को जो भी उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय में इनरोल्ड हैं, उनको मैं एक बात कहना चाहता हूं कि अगर आप मेहनत से, चूँकि आपके पास एक मोबाइल है, मोबाइल में बहुत कुछ कर सकते हैं आप सोशल मीडिया में, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण चीज जो मोबाइल में हमारे छात्र छात्राओं को करनी है, हमारे श्रोताओं को करनी है, वो ये है कि लर्निंग कंटेंट्स को, अच्छे कंटेंट्स को आप सर्च करें। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, जैसे अगर इंटरनेशनल रैंकिंग देखें तो एक एमआईटी है, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, वो तीसरे या चौथे नंबर पे है और हमारे भारतीय जो विश्वविद्यालय हैं वो काफी नीचे आते हैं। तो मैसाचुसेट इंस्टीट्यूट ऑफ़ टेक्नोलॉजी के लर्निंग कंटेंट, जिसको आप कहते हैं ओपन लर्निंग कंटेंट, वो अवेलेबल है। अंग्रेज़ी से घबराना नहीं चाहिए, समझना चाहिए, पढ़ना चाहिए और उसको अपनी भाषा में ट्रांसलेट करके समझना चाहिए।
निःशुल्क में।
और मैं ये दावा करता हूँ कि अगर आप ऐसा करते हैं, मान लिया कोई साहित्य पढ़ता है या मान लिया कोई अर्थशास्त्र पढ़ता है, राजनीति शास्त्र पढ़ता है, तो मूल समस्याएँ पूरे विश्व में एक ही तरह की हैं, ध्यान रखिएगा। आप ये नहीं कहेंगे कि अमेरिका की समस्या कुछ और है और मेरे देघाट की या मेरे थैलीसैंण की समस्या कुछ और है। मूल समस्या एक ही है। हाँ, समाधानों के हिसाब से हम अपनी अपनी बात कर सकते हैं। तो घूम फिर करके बात कहाँ पे आ रही है? आपके प्रॉब्लम्स जो हैं उनको जो आप लर्निंग कंटेंट्स को पढ़ते हैं उसके साथ जोड़िए, अच्छा काम करिए, अच्छे प्रोजेक्ट लिखिए और अच्छी डिग्री लीजिए। और मैं आपको दावा करता हूँ कि आपको इससे आपकी कैपेबिलिटी बढ़ती है। और यही राष्ट्रीय शिक्षा नीति की बात है और यही उसका सार है। और अब ये फर्क नहीं है कि अगर आप मान लिया किसी बहुलब्ध प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय में आप नौकरी ढूंढ रहे हो या वहाँ पढ़ने के लिए जा रहे हो तो तभी आपको बहुत अच्छी नौकरी मिलेगी, इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो ये जो शिक्षा आपके द्वार जो एक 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 नारा है, ये नारा नहीं है। आप टेक्नोलॉजी आपको मदद करती है, बशर्ते कि उस टेक्नोलॉजी को आप सही ढंग से इस्तेमाल करें। ये एक ऐसी दवाई है जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं और यही उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय मुझे लगता है कि इसी प्रक्रिया में आपके साथ है।
जी, तो बहुत ही ज़रूरी एक मैसेज आपने दिया है सभी स्टूडेंट्स को कि लर्निंग मटेरियल आप कहाँ कहाँ से लें, और यही इसकी खासियत है हमारे ओपन लर्निंग की कि हम अच्छा मटेरियल कहीं से भी ले सकते हैं, ओपन एक्सेस है, पढ़ सकते हैं, बस माध्यम का थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है।
जी। जी जी जी। जी।
लेकिन आपने कहा कि घबराइए नहीं, जब तक हम झोंकेंगे नहीं खुद को भाषाओं में तब तक हम सीख नहीं पाएँगे।
जी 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 जी।
तो सर ये एक चुनौती तो रहती है क्योंकि कंटेंट कई बार बहुत अच्छा नहीं होता है किताबों का, भाषाई अशुद्धियाँ होती हैं, टीचर आपको अवेलेबल नहीं है मुक्त उसमें, तो लेकिन इसकी कुछ दुश्वारियाँ ये हैं कि सुदूर पहाड़ों में कई बार नेटवर्क नहीं होता है, सबके पास मोबाइल अवेलेबल नहीं है, तो ये भी एक दुश्वारियाँ हैं सर।
जी। जी जी। जी जी जी। जी जी जी।
तो कैसे आप देखते हैं इस पूरी चुनौती को?
नहीं
एडमिशन लेने से लेकर डिग्री लेने तक कई बार किताबें वक्त पर नहीं पहुंचती, बहुत तरह की दिक्कतें हैं ओपन सिस्टम में, उसको दुरुस्त करने के लिए क्या क्या प्रयास सर हो रहे हैं, मैं चाहती हूँ कि इस पर आप बताएँ।
इसको इसको ना सुशासन कहते हैं और गवर्नेंस के इश्यूज होते हैं, असुविधाएँ ज़रूर होती हैं, लेकिन जो मैं गांव-गांव में जाके देखता हूँ, एक गाँव में मैंने देखा कि एक युवा गृहिणी घास काट रही है।
हम्म। जी।
मैं सड़क पे पैदल चल रहा था तो मैंने देखा उसका मोबाइल जो स्मार्टफ़ोन है वो सड़क के पास रखा हुआ था। देखिए, इस टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन को।
हमको और जो भी थोड़ा भी चैतन्य लोग हैं उनको अपने लिए इस्तेमाल करना है। मेरे मेरे जो मित्र, युवा मित्र खासकर सुन रहे हैं, जो मेरे ख्याल से बहुत सारे सोशल मीडियाज होते हैं, उसमें आप हर एक व्यक्ति के अंदर ये इच्छा होती है कि दुनिया मुझे जाने, तो दुनिया आपको और बहुत सारे का, कामों से भी जानेगी, लेकिन दुनिया आपको इस बात से भी जानेगी कि आपने कितने अच्छे लर्निंग कंटेंट्स को लिया है। मेरा कहने का मतलब यह है, एक गांव में कहीं मुझे मान, मान लिया ऑनलाइन मीटिंग करनी है, तो गांव के लोग जानते हैं कि किस पॉइंट पे आकर के ये जो स्मार्टफोन काम करने लगता है, यानी फोर जी काम करने लगता है। मैं भी उतना ही अनपढ़ हूँ जितने की शायद गांव की एक आम गृहिणी या मेरी दादी या मेरी नानी या मेरी माँ या मेरी बहन होती है, लेकिन जब जरूरत पड़ती है ना तब आदमी सीखता है। तब आप एक किलोमीटर दूर जाके पहाड़ के चोटी पे बात करके और तब आप पूरी दुनिया से जुड़ जाते हैं। मैं, मैं, मेरे बहुत सारे उदाहरण हैं। आप लोग शायद जो लोग दूरस्थ रहते हैं वो उस तकनीक की ताकत को नहीं पहचानते हैं। आपको अगर आधा एक किलोमीटर पहाड़ पे चढ़ाई पे चढ़ चढ़ना पड़ पड़ता है और वहां पे आपको लर्निंग कंटेंट मिल जाते हैं, तो बजाय इसके कि आप दिल्ली या कलकत्ता या लंदन या यूएस जाएं और तब कंटेंट को ढूंढें, आप खुद डिसाइड कर सकते हो। और भाषा की परेशानी कभी मत रखना और भाषा से कभी ये मत कहना कि नहीं मुझे तो नहीं आता या मुझे, आप जब सीखने की कोशिश करोगे तो सब कुछ सीख जाओगे। और वैसे ही जो पर्वतीय परिवेश में रहने वाले जो हमारे छात्र छात्राएं हैं उनके अंदर वैसे ही एक अथाह शक्ति होती है जिसको हम लोग रॉक करेज कहते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
ये जो मेरे श्रोता है ना, थोड़ा सा मैं उनको ओडीएल के बाहर की कुछ एक कुछ खास बातें आपको बताना चाहता हूँ।
ओह, क्या बात है। जी जरूर।
देखो, मैंने भारत के जो सबसे लब्ध प्रतिष्ठित एक ट्रेनिंग एकेडमी है, जहां ये civil all India civil services के बच्चों को जब वो क्वालिफाई करते हैं यूपीएससी के बाद, तो उसके बाद वो आते हैं, वहां भी मैं रहा हूँ।
ट्रेनिंग प्रशिक्षण
और मैंने उन युवा प्रशिक्षणार्थियों से बहुत कुछ सीखा है। और मैंने ये सीखा है कि अगर तुम्हारे कोई शाहरुख खान का डायलॉग तो याद नहीं आ रहा, लेकिन वही कहता है कि अगर तुम्हारी इच्छा इतनी ताकतवर है तो कायनात की सारी ताकतें तुम्हें मदद करती हैं। एक बहुत मशहूर एक एक सिद्धांत है, डायलॉग तो बहुत इंपॉर्टेंट है।
फिल्म का डायलॉग है।
वो वो ये कहता है कि इसको हम कहते हैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन, जो मैं चाहूंगा मैं वो पाऊंगा। तो तुम्हारे लिए एक माध्यम है उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय, अच्छे कोर्सेज हैं, आप डिग्री कर सकते हो, आप ऑनर्स कर सकते हो, आप पीजी कर सकते हो, आप डिप्लोमा कर सकते हो, बशर्ते कि आप करना चाहो। तो मैं इस इतने अच्छे रेडियो के माध्यम से ये कहना चाहूंगा कि कुछ अच्छा करने की आपकी इच्छा होनी चाहिए, तमन्ना होनी चाहिए। इसको कहते हैं फायर इन द बेली। मेरे पेट में अगर आग होगी ना तभी मैं भागूंगा। और ज्यादातर हमारे युवाओं में क्या है कि इस टेक्नोलॉजी को लेके मैं शायद कुछ सेकंड में इस बिंदु पे आपको बताना चाहता हूँ कि टेक्नोलॉजी को लेके ये अजीब एक पैसिव लर्नर भी नहीं, बल्कि हम लोग उसके गुलाम ना बनो, मतलब हम लोग उसके गुलाम बनते जा रहे हैं। और दे, दे, देखो इस इस उदाहरण से आप इसको समझो, जो ये टेक्नोलॉजी है ना, एक पागल घोड़े की तरह है, घोड़े की तरह है। घुड़सवारी कभी जिस जिन्होंने की होगी उनको पता होगा। और लगाम तुम्हारे हाथ में है अगर, और वो लगाम तुम्हारे रैशनैलिटी के लगाम है, तुम्हारे विवेक की लगाम है। आप, मैं जैसे कह रहा हूं आपसे कि अच्छा भाई एमआईटी मैसाचुसेट्स यूएसए का एक ओपन, उसका उसका टाइटल आप देखो, अगर अगर आप देखोगे तो उसकी वेबसाइट में ओपन लर्निंग एक कंटेंट है, उस पर क्लिक करोगे आप सारा आ जाएगा आपको, जिस जो फील्ड आपको चाहिए, स्टैटिस्टिक्स चाहिए वो आ जाएगा, लिटरेचर चाहिए वो आ जाएगा, मैनेजमेंट चाहिए वो आ जाएगा, फिजिक्स चाहिए वो आ जाएगा। जब तुम्हारे पास ये नोबेल लॉरेट जैसे बड़े बड़े लोगों के या इकोनॉमिक्स वालों को, अगर अभिजीत बनर्जी का कोई कोई पूरा पूरा उसका लेक्चर जो उन्होंने एमआईटी में दिया, अगर वो आ जाता है तो तुम उसको पढ़ोगे या सोशल मीडिया में उलूल जुलूल चाट पकौड़े खाओगे? तो अमूमन क्या होता है कि अगर उस पागल घोड़े को आप दौड़ने देते हैं, लगाम नहीं लगाते हैं, यानी मेरी लगाम क्या होगी कि मैं अपने दिल को बोलूँगा नहीं नहीं यार, मैं बड़ी मुश्किल से मुझे इस समय फोर जी नेटवर्क मिल रहा है, तो मैं एमआईटी से जरा जो है उसको डाउनलोड कर लेता हूँ, उसको पढ़ लेता हूँ ताकि मैं अच्छा लिखूं और मेरी कैपेसिटी बढ़े। तो अमूमन ये करने वाले जो हमारे युवा छात्र छात्रा है ना, थोड़ा कम होते हैं, क्योंकि वो उस बहाव में बह जाते हैं, यानी उस घोड़े के ऊपर घोड़ा जहां उनको घुमा रहा है वहां ले जा रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो उसको लगाम रखेंगे अपने विवेक की, तो आप लोग भविष्य में इस उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के, के माध्यम से बहुत आगे बढ़ सकते हैं। इनके बहुत अच्छे कोर्सेस हैं। जी
जी, तो बहुत अच्छी बात कही कि और आज के दौर में तो ज़्यादा विवेक की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत सारी बरगलाने वाली चीज़ें बहुत हैं।
जी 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 हम्म,
सवाल है कि आप अपनी राह कैसे बनाएं। आप एक ठेठ पहाड़ी शख्सियत हैं और पहाड़ में आप निश्चय ही रहे भी होंगे, तो पहाड़ी बच्चों की या पहाड़ की परिस्थितियों को और बेहतर समझ सकते हैं।
जी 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 जी।
सुदूर पहाड़ की बेटियों के लिए कैसे ये दूरस्थ शिक्षा ज़्यादा उपयोगी हो सकती है, क्योंकि कई बार उनको कॉलेज नहीं पढ़ने दिया जाता, हालांकि कॉलेज आज जगह जगह पे बन गए हैं, उसके बावजूद भी आपको लगता है कि ओपन सिस्टम महिलाओं के लिए और ज़्यादा कारगर है या इसे और कारगर बनाया जा सकता है?
या आपने बहुत अच्छी बात कही। देखिए, ये जो ओपन लर्निंग है, जैसे हमारे यहाँ बेटियां होती हैं, अब आ, आ, आपने प्राइमरी किया, अपर प्राइमरी किया, और उसके बाद आप कहीं कॉलेज में कहीं एडमिशन, अब कॉलेज पता लगा कि अब जैसे हम इधर ही कुछ काम कर रहे थे तो बच्चियों से मैंने बात की, तो मैंने कहा बेटे कहाँ पढ़ने जाते हो, प्लस टू कर लिया, हाँ कहाँ जाते हो, गैरीसैंण जाते हो।
हम्म। हम्म।
अब गैरीसैंण नागचूला खाल से, मैं जानबूझ के नाम इसलिए ले रहा हूँ कि हमारे श्रोताओं को लग जाए कि मैं गया हूँ, तो वो तीस किलोमीटर है। तो मैंने वैसे पूछा, हाँ रोज क्या जा पाते होगे, तो वो एक स्वीकारोक्ति थी कि इस तरह की व्यवस्था काम नहीं करती, खासकर बच्चों के लिए नहीं करती। कई बच्चियों की, हमारी बहनों की शादियाँ हो जाती हैं, हमारी बच्चियों की शादियाँ हो जाती हैं। शादी के बाद माना उनके जो हस्बैंड हैं वो बाहर हैं, क्योंकि पहाड़ में माइग्रेशन काफ़ी है तो वो घर में रहती हैं। तो ऐसे में ये जो उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय है, ये एक बहुत पावरफुल तरीके से काम करता है। मैं आप लोगों को ना एक छोटा सा उदाहरण अभी बारह नवंबर को एक गाँव है खालों, जो ये नागचूला खाल या चिंतौली एक गाँव है उसके पास है, वहाँ हम जा रहे थे ऐसी गाँव के लोगों से कुछ बात करने के लिए, तो रास्ता हम भूल गए। तो फिर मुझे याद आया कि क्योंकि आपका सवाल है कि पर्वतीय महिलाओं के लिए, पर्वतीय बच्चों के लिए, तो मैं बताना चाहता हूँ आपकी ताकत क्या है और आप किस तरह के इस समय परिवेश में जूझ रहे हो और उस परिवेश से रास्ता कैसे निकाल सकते हो, उसमें उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय आपकी कैसे मदद कर सकता है। तो हम रास्ता भूल गए, लेकिन वो पगडंडियां पहाड़ों में दूर से दिख जाती हैं। जो हमारे श्रोता इसको सुन रहे होंगे वो इमेजिन करें कि किसी जंगल में घास है, आजकल तो वैसी भी घास बहुत बड़ी हुई है और महिलाएँ ज्यादातर घास काट रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो एक युवा माँ अपनी बच्ची को लेके जा रही थी, तो हमने उनको दूर से आवाज दी कि रुक जाओ। वो रुक गई, वो करीब तीस पैंतीस वर्ष की महिला थी। तो बात हुई, तो हम उन्हीं के गांव जा रहे थे। तो बात उन्होंने की कि आप कहाँ से आए, क्या आए, मैंने भी बात की। तो उन्होंने एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट दिया है। मेरे ख्याल से वो स्टेटमेंट मेरी लाइफ का बहुत बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग मेरे लिए हुई। मेरी उम्र इस समय अड़सठ साल के ऊपर है, लेकिन वो बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग ये थी, वो जो महिला थी वो आप ये मान लें कि हाई स्कूल पास थी, शादी हो गई थी, उसके पति गुड़गांव में कहीं काम करते थे। तो उसने कहा अच्छा आप जगह जगह घूमते हैं। मैंने कहा हाँ मैं जगह जगह घूमता हूँ लोगों से बात करने के लिए। क्यों आए हैं? हमने कहा जी देखो कुछ हम विकास के बारे में कुछ इस तरह की बातें हैं वगैरह वगैरह। तो उसने एक बहुत अच्छा स्टेटमेंट दिया। आप ये इमेजिन करें हमारे श्रोता की वो महिला आगे आगे हमें रास्ता दिखा रही है, बीच में उसकी छोटी सी लड़की, पाँच छह साल की लड़की उछलती हुई नाचती हुई जा रही है। कुछ हमारे जेब में टॉफियां वगैरह थी तो हमने उसको टॉफी भी दी, तो she was वो बहुत खुश थी।
हम्म। हम्म।
तो उस बेटी का एक बहुत बहुत बड़ा स्टेटमेंट था। उसने कहा ना आप आप पढ़े लिखे हैं इसलिए आप घूम सकते हैं, मैं नहीं हूं पढ़ी लिखी इसलिए मैं नहीं घूम सकती।
हम्म। ओ
अगर उस सेंटिमेंट को हम पकड़ें उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के लोग, तो उसको मौका दें तो पढ़ेगी नहीं।
ओ हम्म, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात, क्या बात है।
वो उस उस महिला ने मुझे एक घर जाना था, उस घर में मुलाकात कराई। उस महिला ने कहा कि नहीं आज शाम हो गई थी, आप हमारे हमारे यहाँ से नहीं जा पाएंगे, जंगल का रास्ता है, रास्ते में आजकल ये बाघ वाघ भी होता है। पर हमने कहा नहीं हम चले जाएंगे, देघाट जाना है। उस उस महिला ने एक जगह में हमको अपने घर में चाय पिलाई और कहा कि नहीं अब, और वो दूर तक हमें छोड़ने के लिए आई, अपने पशुओं का वो दूध निकालने के लिए जो उनकी उनकी छान होती है, खासकर पर्वतीय परिवेश के हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो जानते होंगे, वहाँ तक हमको छोड़ने आई और फिर दूर से दिखाती रही कि वो देखो वहाँ जाना है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो अब अब इस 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 घटनाक्रम का विश्लेषण कैसे करेंगे? आप ये समझ रहे हैं कि महिलाओं को ऐसी शिक्षा की ज़रूरत है जो उनको सही ढंग से आत्मनिर्भर बनाए। इस तरह के एक्सपेरिमेंट अफ्रीका में हुए हैं कि महिलाओं के साथ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस ने काम किया है, उनकी कैपेसिटी बिल्ड की है और फिर वो मान लिया कोई नया तकनीकी परिवर्तन आप करते हैं, मान लिया आप एक छोटा सा घराट बनाते हैं जिससे आप एक टरबाइन लगाते हैं, जैसे आप बिजली बन जाए, जैसे जो हमारे पर्वतीय परिवेश के छात्र छात्राएँ होंगी उनको पता होगा कि पुराने घराट होते थे जो पानी में होते थे, अब उसमें आप बिजली पैदा करें तो उन गाँव की महिलाओं को हम वो उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के माध्यम से और बड़े बड़े अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं जैसे आईआईटी के माध्यम से मिल करके एक ऐसा कोर्स बना सकते हैं कि कल अगर उस टरबाइन में, छोटी सी टरबाइन में कोई दिक्कत आए तो उसको ठीक कर सके।
हम्म।
तो इस तरह के नीड बेस्ड कोर्सेज, छोटे छोटे सर्टिफिकेट कोर्सेज आंगनबाड़ी में काम करने वालों के लिए और लोगों के लिए, कहने का मतलब निष्कर्ष यह है कि आपके, आपको पता है कि शिक्षा की ज़रूरत है। कोई मुझसे ये ना ये ना कहे कल कि नहीं जी नहीं, ये लोग तो अरे साहब ये तो अनपढ़ हैं, इनको क्या पता शिक्षा की क्या ज़रूरत है। हम लोगों ने अक्रॉस इंडिया मुझे मुझे कोई भी ऐसा आदमी नहीं मिला जिसने ये कहा हो कि नहीं मेरी मेरी बच्ची को, मैंने वही पूछा उस बहन से कि मैंने कहा इस बच्ची को कितना पढ़ाओ, कहती जितना ही पढ़ेगी मैं खूब पढ़ाऊँगी। जो माइग्रेशन है, खासकर महिलाएँ अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए गाँव को छोड़ रही हैं, तो ये कई तरह के मुद्दे हैं।
हम्म।
लेकिन हमारा बड़ा संक्षिप्त जवाब इसमें यह है कि उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय उन लोगों के साथ पहुँचे और रेडियो आजकल तो वेबसाइट पे भी होता है, कुछ आप ऐसे तरीके ढूंढें जिससे कि आप गांव-गांव पहुँच सके, पंचायतों के माध्यम से आप अपनी पब्लिसिटी करिए और उस तरह के कोर्सेज आप चला सकते हैं और जो फेस टू फेस लर्निंग में हम लोग नहीं कर सकते।
हम्म। बिल्कुल। जी बिल्कुल।
तो मुझे उम्मीद है कि इन उदाहरणों से हमारे लोग प्रेरित होंगे और इन उदाहरणों से उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय नए नए कोर्सेज, नीड बेस्ड कोर्सेज बनाएगा।
बिल्कुल। सर जी जी।
आपके जो सम्माननीय कुलपति हैं वो इस पे ऑलरेडी काम कर रहे हैं।
जी। यहाँ पर व्यावसायिक शिक्षा पाठ्यक्रम है यहाँ पर, उसमें इस तरह के कोर्स डिज़ाइन किए जा रहे हैं, तो अभी आगे भी ज़रूरत के मुताबिक किए जाएँगे।
जी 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 जी
मुझे लग रहा है कि जो आप सर्वे इस तरह से कर रहे हैं गाँव गाँव जाके, ऐसे ही लोगों की ज़रूरत है। और अच्छी बात है कि हमारी गवर्निंग बॉडी में आप हैं।
नहीं हम तो जी जी जी।
तो सर नई शिक्षा नीति भी क्या ओपन एजुकेशन को लेकर कुछ कहती है? क्या कह
जी वो, वो, वो जैसे मैंने शुरू में कहा था कि जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है वो दो बातों पे ज़ोर देती है कि शिक्षा संपूर्ण होनी चाहिए, शिक्षा व्यवस्था में जो शिक्षार्थी है वो समाज से कटना नहीं चाहिए, शिक्षा नीड बेस्ड होनी चाहिए, शिक्षा समस्या के समाधान के लिए होनी चाहिए, शिक्षा केवल हमको क्लरिकल के काम करने के लिए नहीं होनी चाहिए, शिक्षा एक, इसको कहते हैं एक्सपीरियंशियल लर्निंग पे बेस्ड होनी चाहिए। तो यही जो अभी तक का अगर आप जितनी भी बात हुई उसका निष्कर्ष यही है कि जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है वो इन सब चीजों को पहली बार अंडरलाइन करती है और पहली बार राष्ट्रीय शिक्षा नीति में बहुत एक शक्तिशाली तरीके से ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग को रेखांकित ही नहीं किया गया है, बल्कि ये कहा गया है कि उसके अल, उसके बगैर उसके आपके जो लक्ष्य हैं वो आप प्राप्त नहीं कर सकते। बस जो उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय जैसे विश्वविद्यालयों के जो नीति निर्धारक लोग हैं उनको गुणवत्तापूर्ण पाठ्यक्रम और नीड बेस्ड पाठ्यक्रम बनाने होंगे।
पढ़ेंगे।
और यही आजकल मतलब अगर आपका एक्रेडिटेशन होता है तो ये देखा जाएगा कि आप कितनी अच्छी तरह से ये ओपन डिस्टेंस लर्निंग को फेस टू फेस लर्निंग के साथ कर रहे हैं। अब तो ये भी है कि एक साल आप ओपन डिस्टेंस लर्निंग में करिए, दूसरे साल आप फेस टू फेस करिए, अगर बीच में कहीं नौकरी मिल रही है, काम हो रहा है, उसको छोड़ दीजिए, फिर आके कर लीजिए। इस तरह की सारी व्यवस्थाएँ आजकल हमारे सामने हैं।
जी जी जो चलते चलते आखिरी सवाल सर कि जो एक दोयम दर्जा था ओपन विश्वविद्यालयों के प्रति दोयम नज़रिया था, उसमें कितनी तब्दीली आई है इन पिछले कुछ सालों में?
जी।
क्योंकि हम देखते हैं कि बहुत कुछ काम हो रहा है इस फ़ील्ड में अब।
हम्म।
फ्यूचर जब इसको बताया जा रहा है तो वो तब्दीली क्या आई है, बदलाव आया लोगों के सोचने के दृष्टिकोण में?
<clears throat> देखिए दो, दो बातें बहुत साफ है। आपकी पृष्ठभूमि क्या रही है, आप कहाँ से आए हैं, आपने किस विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन किया या किस विश्वविद्यालय से पढ़ाई लिखाई की है, वो सब इमेटीरियल हो जाता है जब आप मेहनती होते हैं और आगे बढ़ते हैं। आपकी मेहनत आपकी आपकी सबसे बड़ी पूंजी है और आपकी लर्निंग आपकी सबसे बड़ी पूंजी है। पहले तो यह था कि लोग बड़े-बड़े विश्वविद्यालयों में जाते थे, चूंकि फेस टू फेस था और वहाँ की डिग्री लेते थे। तो अब अब डिग्री का की वैल्यू नहीं है। अब वैल्यू इस बात की है कि आपने कितना सीखा है।
हम्म।
और एक और बात बताऊँ मैं आपको कि बड़े बड़े विश्वविद्यालय जो होते हैं ना, एक बहुत अच्छी किताब निकली है जिन लोगों को शौक हो पढ़ने का, एक्सीलेंट शीप।
जी।
वो ना भेड़ बना, भेड़ बनाती है जिसको, सॉरी <laughs> क्योंकि आजकल क्या होता है कि जैसे एक मशीन में कोई कोई कपड़ा बन रहा हो तो
हम्म।
शिक्षालयों का काम पुर्जे नहीं बनाना है।
पुर्जे बना रहे हैं। हम्म।
इसलिए आप देखेंगे कि नई शिक्षा नीति आने के बाद दोबारा हम लोगों ने मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम रख दिया शिक्षा मंत्रालय।
मंत्रालय।
तो शिक्षा में और मानव संसाधन में बहुत फ़र्क होता है। तो और पर्वतीय परिवेश के जो बच्चे होते हैं, उनके अंदर एक रॉ करेज होती है।
हम्म।
सपोज़ आप जंगल में जा रहे हैं, आप बहुत छोटे बच्चे हैं, आप, आपके सामने सांप आ जाता है, आपके सामने कोई ये बाघ आ जाता है, या कोई कोई ऐसी स्थिति होती है जहाँ पे तुम्हारे सामने कोई नहीं है, ना तुम्हारे माँ बाप है, ना कुछ है, तुम्हें उसमें निर्णय लेना है। मतलब शिक्षा आपको निर्णय लेना सिखाती है। और अगर आप बिल्कुल एक शहरी परिवेश में रहेंगे तो निर्णय लेने की आपकी क्षमता उतनी नहीं होगी जितना कि आप एक स्वतंत्र परिवेश में रहेंगे। अपने जानवरों को आप चराते हैं, खेती का काम करते हैं, इससे बड़ी शिक्षा तो कुछ हो ही नहीं सकती है।
हम्म।
बस यही है कि उसको लिंक करना है और राष्ट्रीय शिक्षा नीति में इन सब चीज़ों को जोड़ा गया है आपस में।
बिल्कुल। तो ये लिंकेज का काम अगर बेहतर तरीके से हो तो हमारे पहाड़ के लोग कहीं ज़्यादा बेहतर शिक्षा के क्षेत्र में कर सकते हैं, जो पहाड़ के लिए उपयोगी भी होगा।
जी। जी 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 जी। पहाड़ ही नहीं, बल्कि मैं मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि जो भी विपरीत परिस्थितियों में रहते हैं मैं आइलैंड्स गया, जैसे लक्षद्वीप के, अब देखिए लक्षद्वीप का कई बच्चों ने नाम ही सुना होगा, मिनिकॉय जाओ आप लक्षद्वीप, मैं गया तो मिनिकॉय के जो युवा हैं, मेरी बात थोड़ा सा ये जो हमारे श्रोता हैं ध्यान से सुनेंगे तो शायद अच्छा रहेगा, मिनिकॉय से अच्छे नाविक सेलर पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलते, और वहाँ के यंग बच्चों की इंटरनेशनल डिमांड है सेलर की।
हाँ। जी जी। हम्म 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 हम्म। अच्छा। हम्म
अब बताओ तुम दिल्ली में हो या कलकत्ता में हो, मुंबई में हो, तुम्हारी डिमांड कुछ नहीं होगी। अगर आपको ये ये पता लगे इंटरनेशनल कंपनीज़ को कि आप लक्षद्वीप मिनिकॉय के हैं, तुरंत आपको नौकरी मिल जाएगी। तो ये आपको देखना है कि आप अपनी उन विपरीत परिस्थितियों को अपनी ताकत कैसे बनाते हो।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
तो पहाड़ों को आप अपनी ताकत बनाओ और मेरी शुभकामना।
क्या बात है, क्या बात है।
जी thank you.
जी, बहुत शुक्रिया प्रोफेसर पोखरियाल आपका इतनी अच्छी, बहुत ही उपयोगी और मज़ेदार किस्सागोई के लिए। बहुत शुक्रिया, उम्मीद करते हैं कि आप आते रहेंगे हमारे श्रोताओं के सामने।
जी जी।
बहुत बहुत शुक्रिया।
<laughs> मेरी शुभकामना और अपनी रॉ करेज को आगे बढ़ाओ, आगे बढ़ते जाओ और आपका कोई रास्ता आपको रोकने वाला नहीं मिलेगा।
जी। नहीं।
वो कहते हैं ना, एक लाइन याद आ रही थी मुझे कि मंजिलें उनको मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती है है ना?
हम्म।
और क्या पंखों से नहीं हौसलों से उड़ान होती है। तो तो पहाड़ के बच्चों में तो हौसले ही हौसले हैं भाई, ठीक है?
उड़ान होती है। जी जी।
आप तो नंगे पाँव भी एवरेस्ट पर चढ़ जाओगे। All the best, thank you.
okay. तो दोस्तों आप सुन रहे थे अभी प्रोफेसर एच.सी. पोखरियाल जी को, जो कि बहुत ही अनुभवी व्यक्ति हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण ओहदों पर रहे हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये बहुत ही शानदार किस्सा गोई आपको पसंद आई होगी। अगर ये बातचीत पसंद आई हो तो अपना फीडबैक देना न भूलें। आपके फीडबैक से ही हमारा मनोबल बढ़ता है। तो हमारा मेल आईडी है, हमारा यूनिवर्सिटी का यूट्यूब चैनल है, फेसबुक पेज है। आपके फीडबैक का बहुत बेसब्री से इंतजार रहेगा। तो प्रोफेसर एच.सी. पोखरियाल जी के साथ में अपने रेडियो मित्र सुनीता भास्कर को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।